नमस्कार, मैं चंद्रमोहन, आप देख रहे हैं बीपीएन 24 haryana लाइव। आज की ताज़ा बड़ी खबरों के साथ करते हैं दिन की शुरुआत, क्योंकि कल 18 सितंबर को कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो जारी किया था। मैनिफेस्टो क्या होता है कि इसके अंदर जो भी आने वाली या जो सरकार बनेगी, जिसके पूर्ण बहुमत होता है उसके पास में, उससे पाँच साल का पहले से ही कार्यकाल में जो भी काम करवाए जाएंगे, उसकी जो भी आगे की जो सिस्टम होता है, प्रणाली होती है, उसको जनता में बताया जाता है कि हमारे इन एजेंडों को लेकर हम वोट मांग रहे हैं और आगामी इन कामों पे हम अपना काम करवाएंगे। तो haryana विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने बुधवार को मैनिफेस्टो जारी कर दिया और दिल्ली में कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इसे रिलीज किया और इसमें कांग्रेस ने सात वादे, पक्के वादे किए और खड़गे ने बताया मैनिफेस्टो तिरपन पन्नों का है, इसके बारे में विस्तार से चंडीगढ़ में बताएंगे। उन्होंने बताया कि कांग्रेस की सरकार बनने पर महिलाओं को हर महीने दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे, बुढ़ापा पेंशन बढ़ाकर छः हज़ार रुपये की जाएगी, एमएसपी गारंटी कानून और तीन सौ यूनिट तक बिजली फ्री दी जाएगी। उन्होंने युवाओं के लिए घोषणा की कि दो लाख नौकरियां दी जाएगी, ओल्ड पेंशन स्कीम भी लागू करेंगे। मैनिफेस्टो रिलीज करने के दौरान haryana कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष चौधरी उदयभान, पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा और पूर्व विधायक गीता बुकल मौजूद रही। इसमें कुमारी शेलजा और रणदीप सुरजेवाला शामिल नहीं रहे। इनके अलावा कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल, haryana के ऑब्जर्वर राजस्थान के पूर्व सीएम अशोक गहलोत, अजय माकन, पंजाब से नेता प्रतिपक्ष प्रताप सिंह बाजवा मौजूद रहे। कांग्रेस के इस घोषणा पत्र के अंदर कांग्रेस ने सात वादे किए हैं जनता से। इन वादों के अंदर जनता से खुलकर ये बोले हैं कि अगर हमारी सरकार आती है तो हम इन कार्यों पर हम खरा उतरेंगे और काम करवाएंगे और जनता के बीच में आगामी पाँच साल बाद में फिर से हम जनता से इन्हीं कामों के जरिए हम फिर से वोट मांगेंगे। तो कांग्रेस के जो घोषणा पत्र में सात वादे हैं, शुरुआत करते हैं हम पहले वादे से, जिसके अंदर उन्होंने सबसे ज़्यादा महिला पे फोकस किया गया है। महिला के जो सशक्तिकरण को लेकर दो हज़ार रुपये प्रति माह, पाँच सौ रुपये गैस सिलेंडर। फिर आता है दूसरा नंबर पे जो सामाजिक सुरक्षा बल को, यानी कि समाज के अंदर जो हमारे बूढ़ा बुजुर्ग दिव्यांग, तो उसके अंदर जो बुढ़ापा पेंशन है उसको छः हज़ार रुपये, दिव्यांग पेंशन को छः हज़ार रुपये और विधवा पेंशन को छः हज़ार रुपये। और ओपीएस, यानी कि उन्होंने ओपीएस को सबसे ज़्यादा मद्देनज़र रखते हुए बताया कि हम ओल्ड पेंशन स्कीम को बहाल करेंगे।
और युवाओं का सुरक्षित भविष्य। नंबर तीन, भर्ती अधिनियम के तहत दो लाख पक्की नौकरियाँ देंगे, क्योंकि जो पिछले भाजपा के, जो भाजपा का जो कार्यकाल रहा उसके अंदर भर्तियाँ आज भी पेंडिंग हैं, तो सबसे ज़्यादा उन्होंने भर्तियों पे अपना ध्यान दिया है। जैसे कहते हैं भी हमारी सरकार बनेगी तो हम सबसे पहले दो लाख पक्की भर्तियाँ करेंगे और नशा मुक्त हरियाणा करेंगे। नंबर चार पे हैं परिवार को देखते हुए कि हर परिवार खुशहाल, 300 यूनिट बिजली मुफ्त और 25 लाख रुपए तक का मुफ्त उपचार, यानी कि मेडिकल एक्सपेंस। फिर हम बात करते हैं नंबर पाँच पे, गरीबों को छत और 100 गज का प्लॉट और साढ़े तीन लाख रुपए की लागत से दो कमरों का मकान। फिर बात करते हैं हम किसानों को। सबसे ज़्यादा इन्होंने किसान के ऊपर ध्यान देते हुए बोला है कि किसानों की समृद्धि के लिए एमएसपी की कानूनी गारंटी और फसल का तत्काल मुआवजा। और फिर आता है लास्ट और सातवां पॉइंट है, पिछड़ों को अधिकार, जाति सर्वेक्षण और क्रीमी लेयर की सीमा है वो दस लाख रुपए कर दी गई है। तो आज जो इसमें का मतलब चुनाव को देखते हुए बीजेपी अपना मैनिफेस्टो यानी कि अपना जारी करेगी घोषणा पत्र, तो इसमें हम बताएंगे आपको भी क्या-क्या जनता के लिए उन्होंने अपने दावे दिए हैं, क्या-क्या अपने उन्होंने अपने दावे रखे हैं। तो तब तक के मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।